हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham e classes में। आर्मी अग्निवीर स्पेशल 2022 के लिए हमारी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं और आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी Static gk की रहने वाली है, जिसके अंदर हम top 30 very very important Static gk के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है आपके एग्जाम में जीके से 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसके अंदर से 5 से 6 क्वेश्चन आपके Static gk से ही होते हैं। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपके आने वाले एग्जाम के लिए हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, प्रश्नों की संख्या टोटल 30 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं 20 प्लस क्वेश्चन राइट करने का, क्योंकि हमारे साथ बहुत सारे विद्यार्थी नए जुड़े हैं। तो आपके लिए टारगेट दिया है 20 प्लस क्वेश्चन राइट करने का। और बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें से जो नए स्टूडेंट हैं उनको क्वेश्चन नहीं आते होंगे, तो ध्यान रखिएगा सभी क्वेश्चन यहाँ पर एक्सपेक्टेड और सेलेक्टेड हैं, आपके एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है और देखिएगा सभी को आंसर देने का प्रयास करना है कमेंट बॉक्स में। लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? Who was the first women prime minister of India? Option है प्रतिभा सिंह पाटिल, सरोजनी नायडू, इंदिरा गांधी, किरण बेदी। जल्दी से आंसर करिए, क्या आंसर करेंगे? आंसर मैच करिए। अगर आप सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है इंदिरा गांधी, आपका आंसर यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। साथ में ध्यान रखिएगा, प्रतिभा सिंह पाटिल भारत की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। जितने भी आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बताए जा रहे हैं ये सभी की सभी आपके एग्जाम के लिए सुपर इंपॉर्टेंट हैं। सरोजनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल हैं और किरण बेदी भारत की पहली महिला आईपीएस ऑफिसर हैं, ध्यान रखिएगा। Question number second, ice hockey किस देश का राष्ट्रीय खेल है? Ice hockey is the national sport of which country? Option है कनाडा, अमेरिका, रशिया या फिर फिनलैंड। आंसर मैच करिए। क्या आप सभी ने ऑप्शन ए को आंसर किया है? जो भी कनाडा को आंसर कर रहे हैं उनका आंसर करेक्ट है। आइस हॉकी कनाडा का राष्ट्रीय खेल है। साथ में अमेरिका का राष्ट्रीय खेल भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखना है आपको, बेसबॉल। अमेरिका का राष्ट्रीय खेल बेसबॉल है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? Very very static question, when is world human right day celebrated? 22 April, 2 October, 15 March, 10 December.
आंसर मैच करिए, क्या सभी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं? विश्व मानव अधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। 22 अप्रैल भी ध्यान रखिएगा, विश्व पृथ्वी दिवस मनाते हैं। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाते हैं। 2 अक्टूबर को आप सभी को पता है अहिंसा दिवस मनाया जाता है महात्मा गांधी की जयंती पर। और 15 मार्च को उपभोक्ता अधिकार दिवस। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने स्क्रीन पर आंसर करिए। प्रसिद्ध पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन हैं? Super important, who is the author of the famous book Discovery of India? Dadabhai Naoroji, Jawaharlal Nehru, Sardar Vallabh Bhai Patel या फिर दयानंद सरस्वती। आंसर करिए, क्या आंसर करेंगे? आंसर यहाँ पे जो भी ऑप्शन बी को दे रहे हैं जवाहरलाल नेहरू, उनका आंसर करेक्ट है। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक जवाहरलाल नेहरू हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, तोता ए हिंद के नाम से कौन जाने जाते हैं? सुपर इंपॉर्टेंट, आंसर मैच करिए, क्या सभी ऑप्शन ए को आंसर दे रहे हैं? अमीर खुसरो को तोता ए हिंद के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने स्क्रीन पर आंसर करिए। वेरी वेरी स्टैटिक और इजी क्वेश्चन। गिद्दा किस राज्य का प्रमुख नृत्य है? Giddha is the main dance of which state? Punjab, Uttarakhand, Uttar Pradesh, Kerala. Answer match करिए, जो भी यहाँ पे ऑप्शन ए को आंसर दे रहे हैं पंजाब, उनका आंसर करेक्ट है। गिद्दा के साथ एक नृत्य और ध्यान रखिएगा, भांगड़ा। गिद्दा और भांगड़ा दोनों पंजाब के प्रमुख नृत्य हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए थे? Very important, how many Tirthankars were there in Jainism? Jain धर्म में टोटल 24 तीर्थकर हुए थे। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, वेदों की संख्या कितनी है? सबसे easy, how many Vedas are there? दो, चार, छः, आठ। तो वेदों की संख्या कितनी है? टोटल चार वेद हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। इनसे भी अलग अलग क्वेश्चन बनते हैं। आगे की क्लासेस जैसी हमारी चलती रहेंगी, हम आगे की क्लासेस में डिस्कस करते रहेंगे। और ध्यान रखिएगा, डेली सुबह 10 बजे हमारी क्लास होगी, आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, तिरुपति मंदिर किस राज्य में है? In which state Tirupati temple is located? Andhra Pradesh, Uttarakhand, Assam, Maharashtra.
तिरुपति मंदिर आंध्र प्रदेश में स्थित है। जो ऑप्शन ए को आंसर दे रहे हैं आंसर मैच करिए। सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है। क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने, कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? Where is Qutub Minar located? Delhi, Kolkata, Chennai, Bengaluru. Qutub Minar जो है ये आपका दिल्ली में लोकेटेड है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। तो कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा करवाया गया, ये ध्यान रखिएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण करवाया था। क्वेश्चन नंबर 11, आगा खां कप का संबंध किस खेल से है? वेरी वेरी स्टैटिक क्वेश्चन, और ये आपका स्पोर्ट जीके से है। Cricket, badminton, football, hockey. Aga Khan cup is related to which sport? क्या सभी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं? हॉकी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 12, भारतीय थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। When is the national army day celebrated? अब क्योंकि ये नेशनल आर्मी डे की बात कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन किसी का गलत नहीं होना चाहिए। ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर रहेगा। 15 जनवरी को भारतीय थल सेना दिवस मनाया जाता है। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं, ये पता होना चाहिए। 25 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस। और 10 दिसंबर तो हम डिस्कस कर चुके हैं विश्व मानवाधिकार दिवस। 13 नंबर क्वेश्चन देखिए, जापान की संसद का नाम क्या है? What is the name of the parliament of Japan? Majlis, diet, national assembly, Congress. और ये वाला जो क्वेश्चन है ये लास्ट 5 इयर्स के अंदर कम से कम 5 से 7 बार रिपीट हो चुका है। जापान की संसद का नाम क्या है? डायट है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। ध्यान रखिएगा, इस क्वेश्चन को स्टार मार्क कर देता हूं, सुपर इंपॉर्टेंट। 14 नंबर क्वेश्चन देखिए, न्यूजीलैंड की मुद्रा क्या है? What is the currency of New Zealand? Euro, peso, rouble या फिर डॉलर। आंसर करिए जल्दी से। न्यूजीलैंड की मुद्रा, तो जो भी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं डॉलर, उनका आंसर करेक्ट है।
चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? Which is the largest country in the world in terms of area? America, Canada, Russia या फिर चाइना। जो भी ऑप्शन सी को आंसर दे रहे हैं रशिया, उन सभी का आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिएगा, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Very very important, where is the headquarter of UNESCO located? Brussels, New York, Paris, Manila. क्या आंसर करोगे? यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, हजारीबाग राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? स्टैटिक जीके का important question, in which state is Hazaribagh national park located? Jharkhand, Assam, Bihar या फिर उत्तराखंड। आंसर मैच करिए। क्या सभी ऑप्शन ए को आंसर दे रहे हैं? हजारीबाग राष्ट्रीय उद्यान झारखंड में स्थित है। चलिएगा अठारह नंबर की तरफ बढ़ते हैं। लखनऊ शहर किस नदी के किनारे स्थित है? Lucknow city is situated on the banks of which river? Saryu नदी, यमुना नदी, गोमती नदी या फिर साबरमती नदी। और देखिए, नदी किनारे बसे नगर, टॉपिक ध्यान रखिएगा, नदी किनारे बसे नगर, ये टॉपिक मैं आपको यूट्यूब पर पहले करवा चुका हूं। अब क्योंकि ये अग्निवीर का नया नई क्लासेस है, नया बैच है, तो ये टॉपिक हम आपको बाद में फिर से करवाएंगे। परंतु अगर आप अभी ये टॉपिक देखना चाहते हैं तो क्लास के बाद लिखिएगा नदी किनारे बसे नगर shubham e classes, आपको ये टॉपिक कंप्लीट मिल जाएगा। इस टॉपिक से एक क्वेश्चन हमेशा टपकता है एग्जाम में। लखनऊ जो है यह गोमती नदी के किनारे स्थित है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिएगा, सांभर झील किस राज्य में है? सबसे easy, Sambhar lake is in which state? Uttarakhand, Rajasthan, Odisha, Manipur. Sambhar झील जो है यह राजस्थान में है, ऑप्शन बी क्या सभी आंसर कर रहे हैं? आंसर मैच करते जाइएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? हमेशा एग्जाम में पूछे जाने वाला प्रश्न, इसीलिए इसको स्टार मार्क करता हूं। रविंद्रनाथ टैगोर, अमर्त्य सेन, एस चंद्रशेखर या फिर मदर टेरेसा।
प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? ऑप्शन ए जो आंसर दे रहे हैं रविंद्रनाथ टैगोर, उनका आंसर करेक्ट है। थोड़ी सी डिटेलिंग इसकी ध्यान रखिएगा। 1913 में रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य के क्षेत्र में साहित्य के क्षेत्र में उनकी कृति गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। गीतांजलि के लिए उनको 1913 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। 21 नंबर क्वेश्चन देखिए, हैमलेट पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसके ऊपर भी स्टार मार्क करिए क्योंकि इसका राइटर भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है और ये पुस्तक भी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आती है। Who is the author of the book Hamlet? Kalidas, Shakespeare, Harivansh Rai Bachchan, Nelson Mandela. Option B correct answer रहेगा शेक्सपियर। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? और देखिएगा कालिदास को भी भारत का शेक्सपियर बोला जाता है, भारत का शेक्सपियर कालिदास, ये भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? When is international literacy day celebrated? क्या आंसर करेंगे? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 8 सितंबर को मनाते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। 5 सितंबर को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बता रहे हैं ये अपने आप में क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। 14 सितंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस, हिंदी दिवस। क्वेश्चन नंबर 23 देखिएगा, सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? एक और क्वेश्चन आपका डेट वाले चैप्टर से, When is good governance day celebrated? 25 दिसंबर, 8 अप्रैल, 22 मार्च, 24 जून। सुशासन दिवस 25 दिसंबर को मनाते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर, यह भी ध्यान रखिएगा। चलिए 24 नंबर क्वेश्चन देखिए, वॉलीबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? What is the number of players in each team of volleyball? 5, 7, 4 या फिर 6। और अभी तक आपने सेशन को लाइक नहीं किया है, लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपका कोई फ्रेंड आर्मी अग्निवीर की तैयारी करता है उसे हमारा चैनल ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है और आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा।
वॉलीबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या छः होती है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। क्लियर है सभी को? पांच होती है बास्केटबॉल में, यह भी पता होना चाहिए बास्केटबॉल। सात होती है वाटर पोलो में, वाटर पोलो में सात होती है और पोलो में चार होती है, ध्यान रखिएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जल्दी से आंसर चाहिए इस क्वेश्चन का। How many years is the is term of the president? Option सारे अवेलेबल हैं, जल्दी से आंसर करिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लग रहा है। डेली सुबह आपकी 10 बजे क्लास होगी। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है और राष्ट्रपति बनने के लिए कम से कम 35 वर्ष की आयु का होना अनिवार्य है। क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने स्क्रीन पर, भारत कौन से महाद्वीप में स्थित है? In which continent is India located? Europe, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, एशिया। भारत कौन से महाद्वीप में है? तो भारत एशिया महाद्वीप में है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। आंसर मैच करिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ बढ़ते हैं। जाकिर हुसैन कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? Which instrument did Zakir Hussain play? Sitar, sarod, shehnai या फिर तबला। जल्दी से आंसर करिए, क्या आंसर करेंगे? जाकिर हुसैन कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, मैच करिए। तबला जिन्होंने आंसर किया है उनका आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने है, वैशाखी किस राज्य में मनाए जाने वाला प्रमुख त्योहार है? पंजाब, पश्चिम बंगाल, असम, उत्तराखंड। और ध्यान रखिएगा इन 30 प्रश्नों के बाद आपको एक क्वेश्चन होमवर्क का भी मिलेगा, होमवर्क भी लेकर जाइएगा। वैसाखी जो है यह पंजाब में मनाए जाने वाला प्रमुख त्योहार है। क्वेश्चन नंबर 29 आज का second last question, gateway of India कहाँ स्थित है? Where is the gateway of India located? Delhi, Mumbai, Chandigarh, Bengaluru. Gateway of India जो है ये आपका मुंबई में लोकेटेड है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगर इसके अलावा आपसे पूछता इंडिया गेट, तो इंडिया गेट दिल्ली में है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ, आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन होमवर्क का लिया है, होमवर्क भी लेकर जाइएगा। पहले इसका आंसर करिए। राष्ट्रीय गीत की रचना किसने की? रविंद्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी, शरत चंद्र चट्टोपाध्याय या फिर Sardar Patel. Who composed the national song?
राष्ट्रीय गीत की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी ने की थी। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है, ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, तो वंदे मातरम भारत का राष्ट्रीय गीत है। तो दोस्तों यहाँ पे आज के आपके सेशन के 30 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं स्टैटिक जीके के, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और सेलेक्टिव। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा इन 30 प्रश्नों में आज आपने कितने क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट किए हैं और आपको आज की क्लास कैसी लगी। ये क्वेश्चन होमवर्क का है, कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of the Survey of India located? New Delhi, Mumbai, Dehradun, Lucknow. इसका आंसर भी सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। कल की क्लास में ये वाला क्वेश्चन डिस्कस किया जाएगा। तो दोस्तों यही था आज का सेशन स्टैटिक जीके के top thirty very very important question. मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा। चलिए मिलते हैं कल किसी और अच्छे सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।